Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूटमेंट NCERT की तरफ से नोटिफिकेशन जारी की गई है। मंथली सैलरी 45,000 रुपीज़ पेमेंट होगी, फिक्स सैलरी, नो एप्लीकेशन फ़ी और साथ में फ्रेशर एप्लीकेशन डाल सकेंगे यहाँ पर। आगे बढ़ते सारी डिटेल हम कवर करते हैं। 16 जुलाई को ये नोटिफिकेशन जारी की गई है। यहाँ पर assistant professor in physics number of post सामने लिखे हुए हैं। सैलरी सभी के लिए फिक्स है 45,000 रुपीज़ पर मंथ। क्वालिफिकेशन की डिटेल हम कवर करेंगे। पहले सब्जेक्ट्स की डिटेल देख लेते हैं और किस तरीके से नोटिफिकेशन आपको चेक करनी है, कहाँ पर जाकर, वो भी हम देखते हैं। Physics, mathematics, zoology, botany, chemistry, Hindi, Odia, geography, तो इनमें असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्वायरमेंट है। और assistant professor in education, physical science, biology, maths, social science, language Hindi, English, Odia and education. ये नोटिफिकेशन कैसे आप चेक कर सकते हैं? नोटिफिकेशन चेक करने के लिए NCERT regional institute of education Bhubaneswar, ये आपको टाइप करनी है, गूगल करना है। गूगल करते ही जो सबसे पहली लिंक आपको नज़र आती है यहाँ पर, first link W W dot R I E double B S dot A C dot in, इस पर आपको क्लिक करना है। ये क्लिक करते ही regional institute of education Bhubaneswar NCERT की लोगो है यहाँ पर, ये वेबसाइट ओपन हो जाती है। वेबसाइट ओपन होते ही आपको ये नोटिस बोर्ड इस राइट हैंड साइड में नोटिस बोर्ड नज़र आ रही है, इसको ध्यान से चेक करना। यहीं पर नोटिफिकेशन या व्यू ऑल आप करते तो आपको नज़र आ जाएगी सारी नोटिफिकेशन। इसी में असिस्टेंट प्रोफेसर की भी रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी की गई है। 16 जुलाई 2021 फिलहाल फिफ्थ पॉइंट पर है, advertisement inviting application for engagement of assistant professor on contractual basis for 2021-22। तो ये पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है। ऑफलाइन एप्लीकेशन है, ऑनलाइन नहीं है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्वालिफिकेशन, आपने सब्जेक्ट की डिटेल पहले ही देखी। क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट कुछ इस तरीके से होने वाली है। आपके पास कंसर्न सब्जेक्ट में पीजी होनी चाहिए, साथ में अगर नेट या फिर आपने सेट किया है उड़ीसा स्टेट से, भुवनेश्वर उड़ीसा स्टेट में, तो उड़ीसा स्टेट से अगर आपने सेट किया या फिर आपने कहीं से भी नेट किया है या फिर आपने पीएचडी की है कंसर्न सब्जेक्ट में पीजी के साथ, तो आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं। एजुकेशन वाले सब्जेक्ट में पेडागोजी के लिए एमएड होनी ज़रूरी है। एमएड के बाद जो नेट सेट या पीएचडी करते हैं वो यहाँ एप्लीकेशन डाल सकते हैं। हालांकि NCERT की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है, इसीलिए इन सब्जेक्ट्स में भी एमएड या बीएड अगर आपके पास है तो उनको प्रेफरेंस ज़रूर दी जाएगी। तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है एमएड वाले कैंडिडेट्स के लिए। लेकिन ऊपर के जो ये एट पोस्ट है, यहाँ एमएड बीएड नहीं भी है तो आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं, प्रेफरेंस दी जाएगी अगर बीएड या एमएड भी है आपके पास। बाकी नीचे के जो ये पोस्ट है नाइन्थ से लेके A B C D E F, इनके लिए एमएड होना ज़रूरी होगा और बाद में फिर नेट सेट या फिर पीएचडी। तो एप्लीकेशन कैसे डालनी है, लास्ट डेट क्या है, यहाँ पर ऑफलाइन मोड में एप्लीकेशन है। आपको एप्लीकेशन 30 जुलाई 2021 तक भेज देनी है दी गई एड्रेस पे। ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है, इसकी कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो जाती है 2021-22 एकेडमिक सेशन के लिए 30 अप्रैल 2021 या फिर जब तक रेगुलर टीचर अपॉइंट नहीं होते हैं तब तक ये आपकी कॉन्ट्रैक्ट रहेगी, तब तक के लिए आपको इंटरेस्टेड कैंडिडेट इसको अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं। अप्लाई फ्रॉम ऑल स्टेट, किसी भी स्टेट से बिलोंग करने वाले कैंडिडेट इंटरेस्टेड एंड एलिजिबल होने पर बिल्कुल एप्लीकेशन डाल सकते हैं। पीजी में 55% मार्क्स चाहिए। जब भी आप कहीं भी एप्लीकेशन डालते हैं नोटिफिकेशन को खुद रीड करें। दूसरी बात यह डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन में बीएड या एमएड दी हुई है, डिज़ायरेबल है, मैंडेटरी नहीं है। ऊपर के जो फर्स्ट टू एट तक के जो पोस्ट हैं इसके लिए बीएड एमएड मैंडेटरी नहीं है। नेट सेट या पीएचडी है तो एप्लीकेशन डाल सकते हैं। Best wishes, thank you very much.